नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। आने वाले कुछ महीनों में कांग्रेस और विपक्ष की दूसरी पार्टियों के बेईमान और घोटालेबाज लीडर्स की उल्टी गिनती शुरू होने वाली है। कई लोगों पर तो कार्रवाई हो चुकी है और कई लोग अभी निशाने पर हैं। आज हम उन्हीं नेताओं के बारे में आपको बताएंगे जिनकी कुंडली में जेल यात्रा की का जो योग जो है वो बन रहा है। मोदी सरकार के 100 दिन पूरे हो गए हैं और ये 100 दिनों में जो सबसे बड़ा क्रिटिसिज्म मोदी सरकार को फेस करना पड़ रहा है वो ये है कि विरोधी ये आरोप लगा रहे हैं कि मोदी सरकार वेंडेटा पॉलिटिक्स कर रही है। मतलब ये कि सरकार जो है वो बदले की भावना से काम कर रही है, विरोधियों को सताया जा रहा है और विपक्ष के लीडर्स को जो है बाकायदा टारगेट किया जा रहा है, उन्हें जेल भेजा जा रहा है, उनके पीछे income tax department, ED, CBI को लगा दिया गया है। और कुछ एनालिस्ट, पत्रकार और ख़ास करके जो लोग कांग्रेस से जुड़े हुए पत्रकार और एनालिस्ट हैं, वो अब ये कह रहे हैं कि मोदी सरकार के इस एक्शन से देश में पॉलिटिकल कल्चर जो है वो ख़राब हो रहा है। पॉलिटिकल कल्चर के बारे में हम आपको आगे बताएंगे, लेकिन पहले देखते हैं कि मोदी सरकार के आने के बाद देश को लूटने वाले लुटेरों के खिलाफ क्या-क्या कार्रवाई हो रही है और उनका अपराध क्या है। मतलब आप देखिए कि जिस तरीके से Chidambaram और डी के शिवकुमार और कई नेताओं का जो नाम जो सामने आ रहा है, उसके अलावा किन-किन नेताओं के ऊपर कार्रवाई होगी वो आज हम आपको बताएंगे। सही बात क्या है कि मोदी सरकार के आने के बाद से पॉलिटिशियंस के खिलाफ हुई कार्रवाई की संख्या में काफ़ी तेजी आई है। ये वो पॉलिटिशियंस हैं जिनके बारे में पहले लोग यही कहते थे कि इनका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। आप ये सोचिए, मोदी सरकार के पहले जब UPA का दौर था तो सब लोग यही कहते थे कि भाई इनका कौन क्या कर सकता है, इनका कुछ नहीं हो सकता, ये धड़ल्ले से जो है घोटाला कर रहे थे, देश को लूट रहे थे। लोग भी ये समझते थे कि नेताओं को जेल नहीं भेजा जा सकता। लेकिन मोदी सरकार के आने के बाद जिस तरीके से इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट मतलब ईडी, सीबीआई और इनकम टैक्स की कार्रवाई से जो अपोजिशन लीडर्स के खिलाफ जो हो रही है, उससे जो है पूरे विपक्ष में वो एक दहशत फैला हुआ है।
मोदी सरकार पर विपक्ष लगातार आरोप लगा रहा है, लेकिन प्रधानमंत्री साफ-साफ कह चुके हैं कि इस भ्रष्टाचारियों के खिलाफ जो सरकार की कार्रवाई है, वो जो लड़ाई है, वो जारी रहेगी और जिन लोगों ने देश को लूटा है उन्हें बिल्कुल छोड़ा नहीं जाएगा। अभी भी जब भी प्रधानमंत्री भाषण देते हैं तो इस बात को ज़रूर दोहराते हैं और यही वजह है कि मोदी सरकार के आने के बाद से नेताओं के खिलाफ जो है एक्शन लिया जा रहा है। फिलहाल कांग्रेस के दो बड़े नेता हवालात की हवा खा रहे हैं। एक तो महामहिम P Chidambaram साहब हैं और दूसरा डी के शिवकुमार, कर्नाटका के कांग्रेस के बड़े लीडर हैं। इनकी खबरें मीडिया में आ रही हैं, लेकिन खबर यह है कि एक दर्जन से ज़्यादा विपक्षी नेताओं के खिलाफ जो है जांच चल रही है, वो खोल दिया गया, उनकी फाइलों को जो है खोल दिया गया और आने वाले दिनों में उनके खिलाफ भी कार्रवाई होने की पूरी संभावना है। अलग-अलग एजेंसियों के निशाने पर कांग्रेस पार्टी के, के सर्वोच्च नेता सोनिया गांधी हैं, युवराज जो नाराज बैठे हुए हैं आजकल वो राहुल गांधी हैं। ये दोनों के कांग्रेस के सबसे बड़े लीडर्स हैं। इनके ऊपर कुछ मामला भी चल रहा है, ये लोग अभी बेल पे बाहर हैं। इसके अलावा कांग्रेस पार्टी के मोतीलाल वोरा और ऑस्कर फर्नांडिस भी इस लिस्ट में शामिल हैं। यूपी के दौरान सबसे ताकतवर मंत्री, जो वित्त मंत्री भी रहे, गृह मंत्री भी रहे, Chidambaram के बेटे कार्ति Chidambaram पे भी आरोप लगे हुए हैं, उनको भी कार्रवाई उनके खिलाफ चल रही है। और बेटों की बात हो रही है तो शिवकुमार के परिवार के ऊपर भी गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है। तो फिलहाल वो अभी हवालात में हैं और उनके रिश्तेदारों को भी जो अब घेरने की तैयारी हो रही है। अब इस लिस्ट को आगे बढ़ाते हैं, बिहार चलते हैं। LaluYadav फिलहाल चारा घोटाले की वजह से जेल में बंद हैं, लेकिन अब एजेंसियों की गाज उनके बेटे तेजस्वी यादव और मीसा भारती पे गिरने वाली है। कुछ घोटालों में इनका नाम आया है और कुछ जो आय से ज़्यादा संपत्ति का भी जो मसला जो है वो सामने आया है, तो इनके खिलाफ भी कार्रवाई होगी। इसके अलावा कई पूर्व मुख्यमंत्री जिनके नाम सामने आ रहे हैं कि जिन पे कार्रवाई हो सकती है, इस लिस्ट में उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत, हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा, हिमाचल के पूर्व मुख्यमंत्री वीरभद्र सिंह और उत्तर प्रदेश की पूर्व मुख्यमंत्री और बहुजन समाज पार्टी की सुप्रीमो mayawati भी हैं, जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री फारूक अब्दुल्ला। आज से छह साल पहले अगर कोई ये कहता कि ऐसे ऐसे नेताओं को जो है भ्रष्टाचार के आरोप में जेल भेजा जा सकता है या उन पर कार्रवाई हो सकती है तो लोग हंसते। लेकिन अब हम यूपीए के सबसे ताकतवर मंत्री P Chidambaram को जब जेल जाते देखते हैं, जब उनका वीडियो आता है, तो लोगों को लगता है कि ये अब मुमकिन है। और यही वजह है कि जब Chidambaram जैसे लोग जेल के अंदर जाते हैं तो जो पॉलिटिक्स में रह करके जो भ्रष्टाचार जिन लोगों ने किया है, उनकी जो आत्मा जो है अब कांपने लगी है। दो तीन नाम और हैं राजस्थान से, सचिन पायलट और अशोक गहलोत, इन दोनों के खिलाफ भी जो है कार्रवाई होने की आशंका है। कांग्रेस के शिवराज पाटिल के पुत्र शैलेश पाटिल पर भी एजेंसियों की नज़र है। साथ ही Mamata Banerjee के चहेते लीडर संदीप बंदोपाध्याय पर भी कार्रवाई हो सकती है। ये तो लिस्ट है जिस पे आने वाले कुछ महीनों में आप देखेंगे कि बाकायदा उस पर कार्रवाई हो रही होगी। और ये लोग जिस तरह से Chidambaram बेल और जेल के बीच में फंसे हुए हैं, ये लोग आएंगे। लेकिन अब ये सवाल जो है कुछ और भी महत्वपूर्ण है, जिसको लेकर के राजनीति हो रही है कि क्या ये वेंडेटा पॉलिटिक्स है, बदले की राजनीति से की जा रही है। तो इसका सवाल जो है, ये सवाल जो पूछा जा रहा है, ये बेसिकली अपने आप में राजनीति का, अगर Chidambaram या कोई भी लीडर बेकसूर हो, जिसने घोटाला नहीं किया हो, और उसके बाद जानबूझकर उन्हें फंसाया जाता, तब इसे कह सकते थे कि ये वेंडेटा पॉलिटिक्स है। अब आप बताइए कि Chidambaram साहब, जिनके खिलाफ जो है एजेंसियों के पास सबूत मिले हैं कि उन्होंने UPA के दौरान मंत्री रहते हुए इक्कीस हजार करोड़, इक्कीस हजार करोड़ की संपत्ति उन्होंने मैंने खड़ा किया, एक अंपायर खड़ा किया, तो ऐसे व्यक्ति के खिलाफ तो कार्रवाई होनी चाहिए। क्यों नहीं हो? Chidambaram साहब को बताना पड़ेगा कि वो उन्होंने पैसा कहाँ से लाया। वो कोई टाटा बिरला या कोई मारुति कंपनी तो चलाते नहीं है, नेता है, गृह मंत्री थे, वित्त मंत्री रहे, तो ये पैसा कहाँ से आया? तो ये कहना कि ये वेंडेटा पॉलिटिक्स है, ये तब जायज़ होता अगर आप ये कहते कि भाई ये लोग निर्दोष हैं, इनके पास पैसे नहीं है, इनके पास जो है इन्होंने कुछ नहीं खरीदा, इन्होंने कभी कोई घूस नहीं ली, तो ये बात समझ में आती। लेकिन अब इतने बड़े-बड़े लोग जेल जा रहे हैं और विपक्ष के पास उस तरह का मुद्दा नहीं मिल रहा है, तो आप जो है इसे वेंडेटा पॉलिटिक्स कह रहे हैं। और इसी पहल में आप देखिए इतना बड़ा आरोप, और ये जो लोग लुटियन में हैं और सारे जितने लोग Chidambaram के क्रियाकलापों से वाकिफ़ हैं, वो जानते हैं कि Chidambaram जो थे वो UPA दौरान जो जितना भी वो लाखों करोड़ों रुपए का जो घोटाला हुआ है उसके ये बाकायदा किंग पिन थे, और उसको आप जो है बिठा करके आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाते हैं। तो ये एक मसला जो है ये वेंडेटा पॉलिटिक्स नहीं है। अगर कुछ ईमानदार लोगों के खिलाफ कार्रवाई होता कि बस इसलिए कि वो विपक्ष में है, सरकार से सवाल पूछ रहे हैं, तब तो ये लॉजिक जो है वो जायज़ थी। अदरवाइज ऐसे नेताओं के खिलाफ जो है कार्रवाई होनी चाहिए।
बिल्कुल ही होनी चाहिए। लेकिन एक बड़ा सवाल यहाँ से ये उठता है कि क्या वाकई इससे जो पॉलिटिकल कल्चर है वो ख़राब होने वाला है या ख़राब हो रहा है? तो जो पॉलिटिकल कल्चर का जो मतलब जो लोग निकालते हैं वो ये कि कि पहले जो हुआ करता था कि सारे राजनीतिक जो पार्टियों के जो बड़े बड़े लीडर्स थे उनके बीच एक अपना पर्सनल रैपो हुआ करता था, इस वजह से लोग जो है उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं करते थे या इग्नोर कर दिया करते थे, जाने दे देते थे। अब जो लोग कह रहे हैं कि भाई वैसा ही पॉलिटिकल कल्चर हो, तो ताली तो दोनों हाथ से बजनी चाहिए। कांग्रेस पार्टी ने पूरा कैंपेन, आप बीजेपी की विचारधारा, उनकी राजनीति, नीतियों, सरकार जो रही एक साल पाँच साल के लिए, उनकी नीतियों और उनकी योजनाओं के ऊपर तो आपने अटैक नहीं किया। आपका मेन नारा क्या था? आपने कहा प्रधानमंत्री चोर है, नरेंद्र मोदी चोर है, ये चोरी कर रहे हैं। तो अगर इस तरह की भाषा और इस तरह की राजनीति अगर होगी, और वो भी बिल्कुल पर्सनल, तो आपको उसका खामियाजा तो भुगतना पड़ेगा। लॉजिक बहुत ही सिंपल है। अब आप देखिए, जब Chidambaram साहब मंत्री थे, इतने पावरफुल मंत्री थे, आपने पूरी एड़ी चोटी आपने लगा दी कि किसी तरीके से अमित शाह और नरेंद्र मोदी के खिलाफ जो एक्शन हो, झूठे झूठे केस, झूठे झूठे आरोप, एनजीओ के जरिए तो किसी किसी के जरिए आपने सारा कुछ किया। उस दौरान भी सीबीआई ने पूछताछ की थी, एसआईटी ने पूछताछ की थी, अमित शाह के खिलाफ जो एक्शन भी हुआ था। तो ये ताली जो है वो दोनों हाथ से बज रही है। लेकिन डेमोक्रेसी में अच्छा ये होता, अगर एक जो आइडियल सिचुएशन है जिसके बारे में लोग बात करते हैं, वो आइडियल सिचुएशन तब होती जब सारे नेता बेईमान नहीं होते। बेईमान हर पार्टी में है, हर जगह बैठे हुए हैं, और जब बेईमानी नहीं करते ये लोग, तब आपस में इनका परस्पर जो है संवाद भी ठीक रहता, रिश्ते भी ठीक होते। लेकिन यहाँ तो एक से एक जो है वो लोग बैठे हुए हैं, लूटने वाले, खसोटने वाले, हर पार्टी के अंदर। तो होता यह है कि जब तक आपने आपके रिश्ते जो है अच्छे रहे, आपने किसी के ऊपर कार्रवाई नहीं की, तो वो बैलेंस बना रहा। लेकिन आपने जब कार्रवाई करना शुरू किया और चुनाव आप हार गए, तो दूसरी पक्ष आई। जिस तरह से आप देखिए, जिस तरीके से तमिलनाडु में हुआ करता था पहले, तो वही कल्चर जो है आज केंद्र में देखने को मिल रहा है।
पहली बात ये कि जो लोग पॉलिटिकल कल्चर की दुहाई दे रहे हैं उनको ये बताना पड़ेगा कि क्या वो इस बात के पक्षधर हैं कि जो लोग भ्रष्ट हैं, जो लोग घोटालेबाज हैं, उनको क्या छोड़ देना चाहिए। हाँ, एक बात ज़रूर समझ में आती है कि बहुत सारे लोग बीजेपी में भी ऐसे लोग हैं जिनके खिलाफ आरोप है, तो सरकार को ये भी करना देखना पड़ेगा कि भाई उनके खिलाफ भी जो कार्रवाई जिस तरह से हो रही है तो उसमें भी जो एजेंसियां हैं वो उसमें तत्परता दिखाए, जैसा कि विपक्ष के साथ कर रही है। तो आप देखते रहिए opinion post internet TV. हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारे वीडियोस आप तक लगातार पहुंचे। धन्यवाद।